Hello guys, welcome back to my YouTube channel RISHIMUNI. तो आज हम लेकर आ चुके हैं हमारा 19th video इस व्हाट्स इन State वाली सीरीज़ में। तो आज हम ऐसी स्टेट के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि खुद भगवान का देश यानी कि गॉड्स ओन कंट्री के नाम से मशहूर है। तो हाँ, आज का डिस्कशन होने वाला है kerala स्टेट के बारे में। तो बिना किसी डिले के आइए देखते हैं कि क्या है हमारी आज की स्टेट में। तो जैसे कि हम हमारी जो पर्टिकुलर स्टेट रहती है उसका ज्योग्राफिकल लोकेशन डिस्कस करते हैं, वो हमारे इंडियन मैप में कहाँ पे लोकेटेड है, कहाँ पे लाई करता है, उसके बारे में हम देखते हैं। तो ये पिक्चर आप देख सकते हैं कि जो रेड कलर का आपको एरिया हाईलाइट किया हुआ दिखाई दे रहा है, तो वही है kerala का लोकेशन। kerala आपको दिखेगा कि एकदम बॉटम में आता है हमारे इंडियन मैप में। तो अगर आपको कन्फ्यूजन था कि kerala ये जो स्टेट है ये बेसिकली कहाँ पे लोकेटेड है हमारे इंडियन मैप में, तो ये वीडियो पॉज करके ये जो पिक्चर है, ये जो स्लाइड है, ये आप बारीकी से ऑब्जर्व कर सकते हैं। Then आगे जाते हैं। Then उसके बाद हम डिस्कस करते हैं कि जो हमारी स्टेट रहती है तो उसमें कितने डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं, डिस्ट्रिक्ट का मैप कैसे दिखाई देता है। तो ये आपको जो पिक्चर दिखाई दे रही है तो यही है kerala का डिस्ट्रिक्ट मैप। तो let me tell you कि kerala में 14 डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं। तो आपको पता चल गया होगा कि kerala ये जो स्टेट है ये काफ़ी बड़ी स्टेट नहीं है, छोटी स्टेट है। तो अगर आप kerala से बिलोंग करते हैं, अगर आपको kerala के डिस्ट्रिक्ट मैप में बारीकी से पढ़ना है तो ये जो वीडियो है ये पॉज करके ये जो पिक्चर है, ये जो स्लाइड है, ये आप बारीकी से ऑब्जर्व कर सकते हैं। आप ऑब्जर्व कर सकते हैं कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट सबसे बड़ी है, कौन सी डिस्ट्रिक्ट सबसे छोटी है। बट मतलब डिस्ट्रिक्ट्स पे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनते हैं, बट अगर आपको आपके जनरल नॉलेज के लिए इसके बारे में पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हैं। लेकिन आगे आगे जाते हैं। Then हम डिस्कस करेंगे कि kerala ये जो स्टेट है तो इसके क्या क्या State Symbols है। तो जैसे कि मैं हर वीडियो में बताता हूँ, ये जो इन्फॉर्मेशन है ये इन्फॉर्मेशन मैंने विकीपीडिया से ही निकाली है। तो अगर आपको इसके बारे में डिटेल में पढ़ना है तो आप विकीपीडिया पे भी जा सकते हैं या फिर गूगल कर सकते हैं। तो फर्स्ट पे है स्टेट एम्बलम। तो kerala ये जो स्टेट है इसको खुद का एक एम्बलम भी है। तो वो एम्बलम कैसे दिखता है हम आगे आने वाली स्लाइड में मतलब देखेंगे। Then second number पे स्टेट लैंग्वेज की kerala ये जो स्टेट है तो इसकी स्टेट लैंग्वेज क्या है, तो मलयालम ये जो लैंग्वेज है तो ये स्टेट लैंग्वेज है kerala की। Then third number पे स्टेट मैमल, जिसे स्टेट एनिमल भी आप कह सकते हैं। तो जो इंडियन एलिफेंट है, तो इंडियन एलिफेंट हमने पिछले काफ़ी वीडियो में उसके बारे में डिस्कशन किया हुआ है। तो इंडियन एलिफेंट ये जो एनिमल है तो ये स्टेट मैमल है kerala स्टेट का, जिसका साइंटिफिक नेम है एलिफस मैक्सिमस इंडिकस। तो जैसे कि मैं हर वीडियो में बताता हूँ, साइंटिफिक नेम काफ़ी बार इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो उनके बारे में आप मतलब मेमोराइज करने की कोशिश करें। Then fourth number पे स्टेट बर्ड। तो स्टेट बर्ड है ग्रेट हॉर्नबिल। तो ये पक्षी जो है, ये जो बर्ड है, ये कैसा दिखता है वो हम आगे आने वाली स्लाइड में देखेंगे। इसका साइंटिफिक नेम है ब्यूसेरस बाइकॉर्निस।
Then fifth number पे स्टेट फिश, तो स्टेट फिश भी है kerala को। तो ग्रीन क्रोमाइट नाम की जो फिश है तो वही है kerala की स्टेट फिश, जिसका साइंटिफिक नेम है एट्रोप्लस सुरैटेंसिस। तो इसके बारे में आप ध्यान में रखिए। Then 6 number पे स्टेट बटरफ्लाई, तो जो बटरफ्लाई होती है तो मतलब kerala को भी एक स्टेट की बटरफ्लाई है जिसका नाम है common name Malabar banded peacock, जो कॉमन नेम है। और अगर हम उसका साइंटिफिक नेम देखेंगे तो वो है पैपिलियो बुद्धा, तो इसके बारे में आप ध्यान में रखें। Then 7th number पे स्टेट फ्लावर, तो स्टेट फ्लावर है कानिकोना। तो ये फ्लावर कैसा दिखता है वो भी हम देखेंगे। तो कानिकोना का जो साइंटिफिक नेम है तो वो है कैसिया फिस्टुला। Then 8 number पे स्टेट फ्रूट, तो जो जैकफ्रूट होता है तो का मतलब आप सभी लोगों ने जैकफ्रूट देखा होगा कैसे दिखता है, तो अगर नहीं देखा है तो आगे आने वाली स्लाइड में हम देखेंगे। तो जैकफ्रूट ये जो आप बोल सकते हैं कि पेड़ को लगने वाला जो फल है तो वो स्टेट फ्रूट है kerala का। इसका साइंटिफिक नेम है आर्टोकैरपस हेट्रोफाइलस, तो इसके बारे में हम ध्यान में रखें। Then 9th number पे स्टेट ट्री, तो अगर स्टेट ट्री के बारे में बात करेंगे kerala के, तो जो कोकोनट का ट्री होता है, जो नारियल का पेड़ होता है, तो वो स्टेट ट्री है kerala का, जिसका साइंटिफिक नेम है कोकोस न्यूसीफेरा एल। तो इसके बारे में आप ध्यान में रखें। अगर मतलब जो स्टेट सिंबल्स है इनके बारे में आपको डिटेलिंग में पढ़ना है तो आप इसके बारे में गूगल कर सकते हैं। आगे जाते हैं। तो ये जो फर्स्ट पिक्चर है, तो ये फर्स्ट पिक्चर है जो kerala का जो स्टेट एम्बलम है उसकी पिक्चर है। Then second picture है ग्रेट हॉर्नबिल की, जो कि स्टेट बर्ड है kerala का। Then third picture है state butterfly of Kerala. Then fourth picture है ग्रीन क्रोमाइट की, जो कि स्टेट फिश है kerala की। Then ये जो फूल है तो ये फूल मतलब हमने डिस्कस किया हुआ है, तो ये स्टेट का फ्लावर है, मतलब kerala का स्टेट फ्लावर है। Then जो जैक फ्रूट है, जो फल है, जो कि स्टेट फ्रूट है kerala का, तो उसकी पिक्चर मैंने यहाँ पे 6 नंबर पे लगाई है। तो अगर आपको बारीकी से ऑब्जर्व करना है तो वीडियो पॉज करके आप देख सकते हैं। हम आगे जाते हैं। Then अगर कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन के बारे में मतलब बात करेंगे कि कौन कौन से जो फैक्ट्स है वो हमें as per general knowledge point of view के हिसाब से मतलब हमें ध्यान में रखने चाहिए, मेमोराइज करने चाहिए। तो फॉर्मेशन डे के अगर बारे में बात करेंगे तो फॉर्मेशन डे है 1 नवंबर 1956। तो इसके बारे में क्या हिस्ट्री है वो हम आगे पढ़ेंगे। Then capital है तिरुवनंतपुरम। Then largest city के अगर बारे में बात करेंगे तो लार्जेस्ट सिटी भी जो कैपिटल है kerala की, यानी कि तिरुवनंतपुरम ही लार्जेस्ट सिटी है kerala की। Then अगर चीफ मिनिस्टर के बारे में बात करेंगे कि हाल ही के kerala के चीफ मिनिस्टर कौन है, तो वो है पिनराई विजयन, जो कि Communist Party of India Marxist, जो मार्क्सिस्ट एक ब्रांच है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की, तो वो मतलब उससे बिलोंग करते हैं। Then governor of Kerala के, मतलब अभी के गवर्नर कौन है kerala के, तो वो है आरिफ मोहम्मद खान।
Then अगर चीफ जस्टिस देखेंगे हाई कोर्ट ऑफ kerala के तो वह है honourable mister justice Manikumar. Then number of districts हमने पहले ही डिस्कस किया हुआ है कि 14 डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं kerala में। और नंबर ऑफ तालुकाज यानी कि जो 14 तालुके 14 जो डिस्ट्रिक्ट्स है तो उसमें कितने तालुके आते हैं मिला के, तो 78 तालुकाज आते हैं kerala जो ये जो स्टेट है उसमें। Then members of legislative assemblies देखेंगे तो 141। Then Lok Sabha seats जो कि एलोकेटेड हुई है kerala को तो वह है 20 एंड राज्यसभा सीट्स यानी कि 9 राज्यसभा सीट्स एलोकेटेड हुई है kerala स्टेट को। तो ये जो कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है इस पर काफ़ी बार क्वेश्चन बनते हैं, तो इनके बारे में आप ध्यान में रखें। आगे जाते हैं। Then अगर कुछ हिस्ट्री देखेंगे kerala की कि kerala की क्या हिस्ट्री रही है एंशिएंट यानी कि मिडिएवल, उसके बाद मॉडर्न पीरियड में क्या हिस्ट्री रही है, तो जो थर्ड सेंचुरी बीसी मतलब third century before common era के जो रॉक इंस्क्रिप्शन मिले हैं, मतलब जो रॉक इंस्क्रिप्शन जो मगध ये जो बोल सकते हैं कि जो काफ़ी बड़ा एम्पायर हुआ करता था उसके जो एम्परर थे अशोका, उनके टाइम में जो थर्ड सेंचुरी बीसी में जो रॉक इंस्क्रिप्शन मिले हैं उसमें एपिग्राफिकली यानी कि इंस्क्रिप्शन में kerala ये जो वर्ड है वो kerala पुत्र यानी कि चेरास इनके नाम से मिला है। यानी कि उस टाइम पे जो रॉक इंस्क्रिप्शन थे तो उसमें kerala ये जो वर्ड था तो वो मेंशन था, तो वो Kerala word as in Kerala पुत्र या फिर चेरास इस नाम से, मतलब इस नाम से आप बोल सकते कि मतलब इंस्क्रिप्शन में था, ऐसा आप बोल सकते हैं। Then ये जो चेरास थे इन्होंने kerala का जो प्रोविंस था, आप बोल सकते हैं kerala का जो रीजन था वो काफ़ी ज़्यादा आप बोल सकते हैं कि इंटरनेशनली आपने मतलब इंटरनेशनली उसका जो इस्टेब्लिशमेंट था, इंटरनेशनली जो प्रोग्रेस था तो वो किया थ्रू ट्रेड। तो उन्होंने काफ़ी जो अरेबियन सी के आप बोल सकते हैं कि अरेबियन सी के जो अक्रॉस जाने वाले जो अलग अलग जो आप बोल सकते कि रीजन्स थे, अलग अलग जो देश थे, तो उनके साथ ये जो चेरास थे उन्होंने जो इंटरनेशनल ट्रेड रिलेशंस थे तो वो इस्टेब्लिश किए। तो जैसे कि मेडिटेरियन और रेड सी के जो पोर्ट्स हुए, उसके बाद जो ईस्टर्न अफ्रीका का रीजन हुआ, ईस्टर्न अफ्रीका के देश हुए, उसके बाद जो ईस्ट में काफ़ी ज़्यादा जो फार ईस्ट में जो कंट्रीज़ अभी भी लाई करती है, तो उनके साथ ये जो चेरास थे इन्होंने इंटरनेशनली ट्रेड रिलेशंस इस्टेब्लिश किए थे। उसी के थ्रू इन्होंने जो kerala ये जो रीजन था वो काफ़ी आप बोल सकते हैं ट्रांसफॉर्म किया, आप बोल सकते हैं कि उसका डेवलपमेंट किया। तो चेरास काफ़ी आप बोल सकते हैं कि नोटेबल एक डायनेस्टीज रही है kerala में। तो ऐसा एक मतलब फर्स्ट पॉइंट था। Then अगर अर्ली मिडल एजेस के बारे में बात करेंगे तो नंबूदिरी अरब नाम के जो इमिग्रेंट्स थे वो kerala में आए। उसके बाद उन्होंने आप बोल सकते कि ग्रेजुअली जो सोसाइटी थी kerala की उसे आप बोल सकते हैं शेप देना चालू किया। kerala में पहले कास्ट सिस्टम नहीं हुआ करती थी, बट ये जो आप बोल सकते हैं नंबूदिरी अरब जो थे तो उन्होंने कास्ट सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया आप बोल सकते kerala में। उसके बाद फिर 18th century में सॉरी 8th century में जो आदि शंकरा मतलब उनका जो जन्म हुआ था, आदि शंकरा मतलब सेंट्रल kerala में जो कलाडी ये जो रीजन थे वहाँ पे इनका जन्म हुआ था। तो उन्होंने आप बोल सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल किया, पूरा इंडियन सब कॉन्टिनेंट वो घूमे, अलग अलग इंस्टीट्यूशंस उन्होंने निकाले और वो काफ़ी इन्फ्लुएंशियल थे एक फिलोसॉफी को लेके जिसका नाम था अद्वैता वेदांता। इस पर काफ़ी बार क्वेश्चन बनता है। तो अद्वैता वेदांता का मैं आपको मीनिंग बता दूं कि जो ब्राह्मण है, मतलब इंग्लिश में अगर बताऊँ तो only Brahman is real, everything else is maya. यानी कि जो ब्राह्मण है वो ही सर्वोपरि है, वो ही सुप्रीम है और बाकी जो है वो सिर्फ माया है। यानी कि आप बोल सकते हैं कि इल्यूजन है या फिर डिल्यूजन है, ऐसा आप बोल सकते हैं। तो ये था second point. Then third point है कि 1741 में जो त्रावणकोर ये जो प्रिंसली स्टेट थी, इसके जो किंग थे जिनका नाम था मार्थंडा वर्मा, इन्होंने डच को डिफीट किया, मतलब डच का पराभव किया। उसके बाद फिर 18th century जैसे जैसे मतलब टाइम बीतता गया, उसके बाद ये जो kerala ये जो स्टेट था तो वो ब्रिटिश के डोमिनेंट में आना चालू हुआ, ब्रिटिशर्स के इन्फ्लुएंस में आना चालू किया। उसके बाद ब्रिटिश क्राउन जो थे, यानी कि 1857 के बाद में जो आप बोल सकते हैं नदन kerala जो था, आप बोल सकते हैं कि जो मलबार डिस्ट्रिक्ट ब्रिटिश क्राउन ने क्रिएट किया वहाँ पे नदन kerala में, और नदन kerala का जो पूरा आप बोल सकते हैं कि जो एडमिनिस्ट्रेशन था तो वो ब्रिटिश क्राउन के अंडर चला गया। और ब्रिटिशर्स जो थे वो जो प्रिंसली स्टेट के त्रावणकोर के प्रिंसली स्टेट जो थी त्रावणकोर की और कोचिन के, तो उनके जो किंग थे उनके काफ़ी अच्छे अलाइज थे। तो उनको उनके थ्रू यानी कि जो राजास थे त्रावणकोर और कोचिन के, उनके थ्रू जो रीजन्स थे यानी कि जो पार्ट थे सदर्न पार्ट या फिर आप बोल सकते हैं नदर्न पार्ट जो थे, तो उस पर उनका जो रोल है वो इस्टेब्लिश किया और डोमिनेंस इस्टेब्लिश किया। तो काफ़ी उनको अलाइज होने की वजह से ईजी गया। तो यह थर्ड पॉइंट। फोर्थ पॉइंट अगर देखेंगे तो जैसे कि 1947 में हमारे इंडिया को इंडिपेंडेंस मिला, उसके बाद त्रावणकोर ये जो प्रिंसली स्टेट थी तो वो मतलब उनका ऐसा मानना था कि उनको एक सोवरेन नेशन रहना है, उनको इंडिया के साथ एनेक्स नहीं होना है, इंडिया के साथ नहीं मिलना है, उनको इंडिपेंडेंट रहना है। बट उसके बाद फिर जैसे जैसे टाइम बीतता गया, उसके बाद जो मलबार डिस्ट्रिक्ट और उसके बाद बोल सकते हैं कि जो कोची का किंगडम था तो उन्हें पीसफुली हमारे इंडिया में एनेक्स कर दिया गया। मतलब जैसे कि हैदराबाद को एनेक्स करने के लिए काफ़ी ज़्यादा हाथ पाँव मारने पड़े इंडियन गवर्नमेंट को, तो वैसा नहीं करना पड़ा मलबार डिस्ट्रिक्ट और कोची के किंगडम के साथ, वो पीसफुली एनेक्स हो गए हमारे इंडिया में। उसके बाद फिर 1956 में जो kerala ये जो स्टेट था तो वो उभर कर आया। तो उभर कर आया तो kerala में जो त्रावणकोर कोचिन के जो आप बोल सकते हैं कि जो कुछ पार्ट थे, जो then Malabar district ये जो अलग एक रीजन हुआ करता था। उसके बाद फिर जो मद्रास स्टेट थी तो उसका जो साउथ कैनरा डिस्ट्रिक्ट था तो उसका जो तालुका था एक कसारागोड नाम का, तो वो भी इंक्लूड कर दिया गया kerala में। तो ऐसा मतलब आप बोल सकते हैं काफ़ी ज़्यादा अलग अलग रीजन्स मिला के 1956 यानी कि 1 नवंबर 1956 को ये जो स्टेट थी kerala की वो बन गई। तो ये थी हिस्ट्री उसके पीछे की। Then अगर फर्स्ट सीएम के बारे में बात करेंगे कि फर्स्ट सीएम कौन थे kerala के, तो वो थे EMS Namboodiripad. और फर्स्ट गवर्नर कौन थे kerala के, तो वो थे बुरगुला रामाकृष्ण राव। तो इनके बारे में आप ध्यान में रखें। तो ये थी हिस्ट्री ऑफ kerala. आगे जाते हैं। Then geography क्या है kerala की, मतलब क्या ज्योग्राफी है, क्या भूगोल है kerala का, तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो kerala ये जो स्टेट है तो ये मलबार कोस्ट पे है, जैसे कि हमने पहले ही उसका जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है वो देख लिया है। उसके बाद इसकी जो स्थापना हुई थी, यानी कि मतलब एक कभी, मतलब ये जो kerala ये जो स्टेट है वो कब बना था, तो 1 नवंबर 1956 को। तो by combining Malayalam speaking regions, तो जैसे कि Kochi, Malabar, South Canara district, then Travancore का प्रिंसली स्टेट, तो इनके जो मलयालम स्पीकिंग जो रीजन थे तो उनको मिला के kerala स्टेट बना दिया गया था 1 नवंबर 1956 को। तो ये हमने पहले ही डिस्कस कर लिया है। Then kerala का अगर हम एरिया देखें तो kerala 38,863 किलोमीटर स्क्वायर पे फैला हुआ है, जिसकी वजह से kerala हमारे इंडिया का area wise 21st largest state बनता है। तो ये था कहना उसके बारे में। Then अगर kerala कौन कौन से अलग अलग स्टेट के साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है उसके बारे में अगर हम देखेंगे तो नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट से अगर आप जाएंगे तो कर्नाटका आपको देखने को मिलेगा। Then east and south में तमिलनाडु आपको देखने को मिलेगा। Then अगर आप लक्षद्वीप सी के बारे में बात करेंगे तो वेस्ट में अगर जाएंगे आप तो लक्षद्वीप सी आपको देखने को मिलेगा। तो अगर हम 2011 का जो सेंसस था, जो जनगणना थी, तो उसके हिसाब से अगर kerala की पॉपुलेशन देखेंगे तो वो थी 33 मिलियन। तो अभी वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई होगी। तो उसके हिसाब से, यानी कि पॉपुलेशन के हिसाब से अगर हम रैंकिंग्स लगाए हमारे इंडियन स्टेट्स की, तो उसमें kerala 13 नंबर पे आता है। तो ये था पूरा सेकंड पॉइंट का कहना। Then third point है कि जो मलयालम, ये जो स्टेट लैंग्वेज है kerala की, वो वाइडली स्पोकन लैंग्वेज है और ऑफिशियल लैंग्वेज भी है। अगर इकोनॉमी देखेंगे तो 8th largest economy है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। 8th largest number पे आती है इकोनॉमी kerala की, जो कि है 8.55 ट्रिलियन इन रुपीस। और ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो है तो वो है 8.55 ट्रिलियन रुपीस। और अगर हम पर कैपिटा नेट के बारे में बात करेंगे तो वो है 2,22,000 रुपीज़। तो ये है per capita net state domestic product of Kerala. तो kerala के अगर बारे में बात करेंगे तो second most urbanise major state है, यानी कि जो 47.7% पॉपुलेशन है kerala की तो वो अर्बन पॉपुलेशन है, मतलब 47.7% जो लोग हैं तो वो शहरों में रहते हैं, अकॉर्डिंग टू जो 2011 का जो सेंसस हुआ था, जो जनगणना हुई थी उसके हिसाब से।
तो अभी वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया होगा। और जो टर्शरी सेक्टर है kerala का वो काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है जो ग्रॉस स्टेट जो वैल्यू एडेड है तो उसमें तो 65% जो है आप बोल सकते हैं कि जो GSCV है तो वो 65% टर्शरी सेक्टर कंट्रीब्यूट करता है और प्राइमरी सेक्टर काफ़ी कम आप बोल सकते हैं कंट्रीब्यूट करता है जो कि है 8%। तो ये था थर्ड पॉइंट। अगर हम ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के बारे में देखेंगे तो हमें kerala में काफ़ी ज़्यादा अच्छी प्रोग्रेस देखने को मिलेगी according to human development index, जो कि है 0.782, जो कि हाई माना जाता है। तो अभी तक के जो हमने स्टेट डिस्कस किए हैं तो उसमें सब मीडियम और लो ही थे, हाई कोई नहीं था। तो kerala की जो HDI है तो वो है 0.782 जो कि हाई माना जाता है और लिटरेसी रेट काफ़ी ज़्यादा अच्छा है जो कि है 96.2%। और अगर स्टेट का जेंडर रेशियो देखें तो ये तो सबसे अलग है जो कि है 1084 फीमेल्स पर 1000 मेल्स। जो मतलब अभी तक हमने ऐसा जो स्टेट का जो जेंडर रेशियो है वो नहीं देखा है, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। Then important reverse अगर हम देखेंगे kerala की तो जो 244 किलोमीटर की जो लॉन्ग 244 किलोमीटर लॉन्ग जो पेरियार रिवर है, जिसको एंशिएंट पीरियड में चूर्नी के नाम से जाना जाता था, तो वह सबसे लॉन्गेस्ट रिवर है kerala की, जिसे लाइफलाइन ऑफ kerala के नाम से भी जानते हैं। और भारतापुझा जो है जो कि सेकेंड लॉन्गेस्ट रिवर है kerala की, जो कि है 209 किलोमीटर, तो वो भी kerala से फ्लो होती है और वो काफ़ी ज़्यादा आप बोल सकते हैं कि मेजर रोल प्ले करती है जो kerala का जो कल्चर है, kerala का आप बोल सकते हैं इकोनॉमी है, तो उसे अच्छी तरीके से ग्रो करने के लिए। Then अगर इंपॉर्टेंट माउंटेन्स के बारे में बात करेंगे तो अनाई पीक, जिसे हिंदी में अनाई मुडी के नाम से भी जाना जाता है, तो वो kerala स्टेट में ही आता है। तो अगर इसका अगर हम लोकेशन देखेंगे तो वो वेस्टर्न घाट की जो रेंज है तो उसमें लोकेटेड है, जिसकी हाइट है 8842 फीट, जो कि हमारे जो इंडियन पेनिनसुला है उसका सबसे हाईएस्ट पीक है। तो इसके बारे में आप ध्यान में रखें। तो ये थी ज्योग्राफी ऑफ kerala. आगे जाते हैं। अगर इंपॉर्टेंट डैम्स और लेक्स देखेंगे kerala के तो इंपॉर्टेंट डैम्स में आते हैं मलमपुज्जा डैम, जो कि मुलमपुज्जा रिवर के ऊपर ही बना हुआ है। Then Idukki dam जो है तो वो पेरियार रिवर के ऊपर बना हुआ है। जो इदुक्की डैम है और पेरियार रिवर है काफ़ी बार न्यूज़ में रहते हैं। Then Parambikulam dam जो कि परम्बिकुलम रिवर के ऊपर ही बना हुआ है। Then Mulla Periyar dam जो कि पेरियार रिवर के ऊपर बना हुआ है। और नेयार डैम जो कि नेयार रिवर के ऊपर ही बना हुआ है। तो Mulla Periyar dam, Periyar river, Idukki dam में काफ़ी बार न्यूज़ में रहते हैं, तो इस पर काफ़ी मतलब क्वेश्चन बन सकते हैं, तो इनके बारे में आप ध्यान में रखें। Then important lakes अगर हम देखेंगे तो Ashtamudi lake, Periyar lake, Vembanad lake, तो वेम्बानाड लेक के बारे में आप ध्यान में रखें। Then Pookode lake, Vellayani lake, Paravur lake, Punnamada lake, Sasthamkotta lake, Mananchira lake, Veeranpuzha lake. तो ये काफ़ी मतलब लेक्स और डैम्स काफ़ी बार इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो इनके बारे में आप ध्यान में रखें। आगे जाते हैं।
Then अगर फेस्टिवल्स देखेंगे kerala की कि क्या क्या फेस्टिवल्स है kerala में, तो फर्स्ट पे है ओनम। तो ओनम के बारे में बात करेंगे तो मलयालम कैलेंडर का जो फर्स्ट मंथ रहता है चिंगम, तो उसे सेलिब्रेट करने के लिए kerala के जो पीपल है तो वो इस फेस्टिवल को मनाते हैं। Then second number पे है विशु। तो विशु यानी कि जो लॉर्ड विष्णु है और उनके जो आप बोल सकते हैं कि इनकारनेशन थे लॉर्ड कृष्णा, तो उनको पूजने के लिए ये जो फेस्टिवल है विशु नाम का, तो ये kerala के पीपल मनाते हैं। Then third number पे है पोंकाला। तो पोंकाला के अगर बारे में बात करेंगे तो पोंकाला ये जो फेस्टिवल है तो ये रिवरेंस पे करने के लिए, यानी कि जो सूर्य देवता है, जो कैटल्स है, जो मदर नेचर है, तो उनको रिवरेंस पे करने के लिए ये फेस्टिवल मनाया जाता है। Then fourth number पे है ए उत्तराती बोट रेस। तो इसके बारे में अगर हम मतलब जो अरानमुला उत्तरी ताती बोट रेस जो है तो वो काफ़ी ज़्यादा बोल सकते हैं कि एडवेंचरस स्पोर्ट है, काफ़ी फेमस स्पोर्ट है kerala का, जो कि जो ओनम ये जो फेस्टिवल है तो उस टाइम पे जो लोग हैं तो वो मतलब जो बोट्स है तो उनकी रेस लगाना काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। तो ये भी एक इम्पोर्टेंस रखता है kerala के फेस्टिवल्स में। Then fifth number पे है कोडुन गैलोर भरानी। तो जो आप बोल सकते हैं कि जो भद्रकाली, ये जो मतलब भद्रकाली जो माता थी तो उनको पूजने के लिए ये जो कोडुन गैलोर भरानी है तो ये मनाया जाता है, काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है नदन kerala में, तो इनके बारे में आप ध्यान में रखें। Then six number पे त्रिशूरपुरम। तो जो लॉर्ड शिवा है तो उनको पूजने के लिए ये जो त्रिशूरपुरम है तो ये जो फेस्टिवल है kerala के पीपल मनाते हैं। Then seventh number पे है अदूर गजा मेला। तो गजा मेला यानी कि जो आप बोल सकते हैं कि जो एलिफेंट्स है वो काफ़ी इंटेलेक्चुअली काफ़ी मतलब आप बोल सकते हैं कि स्ट्रांग रहते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट रहते हैं, काफ़ी ज़्यादा आप बोल सकते हैं कि मतलब टेम्ड एनिमल है हमारे, और काफ़ी ज़्यादा मतलब बोल सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा लविंग एनिमल है। तो उनको आप बोल सकते हैं कि उनका एक इम्पोर्टेंस शो करने के लिए ये जो अदूर गजा मेला ये जो फेस्टिवल है ये kerala के पीपल मनाते हैं। Then 8 number पे है थिरुवाथिरा। तो थिरुवाथिरा के अगर बारे में बात करेंगे तो थिरुवाथिरा इस टाइम पे ऐसा मान्यता है लोगों की कि इस टाइम पे जो लॉर्ड शिवा थे तो उनको जो उनकी पत्नी थी पार्वती वो मिल गई थी। पार्वती ने काफ़ी ज़्यादा पीनेंस किया था, यानी काफ़ी ज़्यादा कठोर परिश्रम किया था, उनके बाद उनको लॉर्ड शिवा मिले थे एज हर हस्बैंड। तो इसलिए भी थिरुवाथिरा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है kerala में। Then 9th number पे मंडला पूजा। तो मंडला पूजा भी मतलब काफ़ी ज़्यादा एक इम्पॉर्टेंट फेस्टिवल है kerala का। तो ये भी एक शक्ति की पूजा करने के लिए आप बोल सकते हैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पूजा रहती है मंडला पूजा, तो जो कि फेस्टिवल है kerala का। और 10th number पे क्रिसमस। तो क्रिसमस के बारे में बात करेंगे तो kerala में जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है वो काफ़ी ज़्यादा धीरे धीरे ग्रेजुअली बढ़ रही है। तो उनका जो आप बोल सकते हैं कि उनका जो एक फेस्टिवल रहता है क्रिसमस, तो वो भी इम्पोर्टेंस रखता है जो बाकी फेस्टिवल्स है kerala के, तो उसमें, तो इसके बारे में ध्यान में रखें। तो फर्स्ट पिक्चर है ओनम की, सेकंड पिक्चर है अरानमुला उत्तरी ताथी boat race. Then third जो पिक्चर है तो वो है अदुर गजा मेला की, और फोर्थ पिक्चर है क्रिसमस की। तो इसके बारे में आप ध्यान में रख सकते हैं। आगे जाएंगे। Then dance forms क्या है kerala के, तो फर्स्ट पे कथकली। तो कथकली ये जो डांस है तो ये kerala में ही ओरिजिनेट हुआ था 17th century के आसपास में। तो जिसे मतलब जो कथकली ये जो डांस है तो इसमें अलग अलग स्टोरीज नैरेट की जाती है, तो इसके बारे में आप ध्यान में रखें। Then second number पे है मोहिनीअट्टम। तो मोहिनीअट्टम जो विष्णु के आप बोल सकते हैं कि विष्णु का जो एक आप बोल सकते हैं कि रूप था मोहिनी का, तो उसके हाव भाव, उसके एक्सप्रेशंस, उसके डीड्स शो करने के लिए ये जो मोहिनी अट्टम है तो ये जो डांस है तो ये kerala में जो वीमेन है तो वो इसे परफॉर्म करती है। Then third number पे है थिरुवाथिराकली। तो थिरुवाथिराकली यानी कि जो आप बोल सकते हैं कि जो फीमेल एनर्जी है, फीमेल एनर्जी शो करने के लिए जो वीमेन है kerala की तो वो इसे आप बोल सकते हैं परफॉर्म करती है। Then fourth number पे है कोलकली। तो कोलकली इसे स्पेशली मेन के द्वारा परफॉर्म किया जाता है, हाथ में स्टिक्स लेके एक डांस परफॉर्म किया जाता है तो उसे कोलकली कहते हैं। Then fifth number पे है ओट्टम थुलाल। तो ओट्टम थुलाल जो आप बोल सकते हैं कि जो अलग अलग स्टोरीज है तो वो शो करने के लिए, वो डिपिक्ट करने के लिए ओट्टम थुलाल जो है तो वो जो डांस फॉर्म है तो वो भी kerala में काफ़ी ज़्यादा फेमस है। Then कुडियट्टम नाम का एक डांस फॉर्म है, ट्रेडिशनल डांस फॉर्म है, तो वो भी kerala में फेमस है। तो इस पर कुडियट्टम पे काफ़ी बार क्वेश्चन बना है, तो इसके बारे में आप ध्यान में रखिए। Then seventh number पे चक्यार कुथू। तो चक्यार कुथू यानी कि जो अलग अलग जो आप बोल सकते हैं कि जो स्टोरीज है तो वो नैरेट की जाती है चक्यार कुथू के द्वारा, तो इसके बारे में आप ध्यान में रखिए। Then Oppana एक जो डांस फॉर्म है तो वो भी एक बोल सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा ओल्ड डांस फॉर्म है kerala का। Then ninth number पे है मरगम कली। तो मरगम कली ये जो डांस फॉर्म है तो ये kerala की जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है तो उनका एक आप बोल सकते हैं उनका एक sacred dance form, traditional dance form जिसे आप कह सकते हैं, तो ये भी एक इम्पोर्टेंस रखता है kerala में। और थेय्याम नाम का एक डांस फॉर्म है, तो थेय्याम अलग अलग थेय्याम रहते हैं kerala में, तो वो अलग अलग डांस परफॉर्म करते हैं, उनके बाद फिर लोग इनसे आशीर्वाद लेते हैं, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है डांस फॉर्म्स में, तो इसके बारे में ध्यान में रखें। तो ये थे कुछ important dance forms of Kerala. Then आगे जाते हैं। Then famous dishes अगर हम देखेंगे kerala की क्या क्या फेमस डिशेस है, तो फर्स्ट पे है इडियप्पम विथ करी। तो इडियप्पम आप बोल सकते हैं कि इडियप्पम जो फर्स्ट पिक्चर मैंने यहाँ पे लगाई है तो ये है इडियप्पम विथ एक करी। तो इडियप्पम यानी कि जो आपको सफ़ेद कलर का जो नूडल्स की जैसा एक प्रोडक्ट आपको दिखाई दे रहा है, फूड आइटम आपको एक दिखाई दे रहा है, तो इसे राइस फ्लोर के साथ मतलब आप बोल सकते हैं कि बनाया जाता है। उसके बाद फिर जो अलग अलग वेजिटेबल करी यानी कि जो उसके बाद पीस करी, उसके बाद अंडा करी, चिकन, इसके साथ इसे खाया जाता है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और काफ़ी ज़्यादा फेमस है kerala में। Then second number पे परिप्पू करी।
तो परिप्पू यानी दाल, जिसे आप बोल सकते हैं दाल बोल सकते हैं, तो इसे भी राइस के साथ लोग खाना पसंद करते हैं। तो परिप्पू करी को आप दाल भात के जैसे कंपेयर कर सकते हैं, एग्जैक्ट तो नहीं बोलेंगे बट कंपेयर कर सकते हैं। Then third number पे है डोसा घी रोस्ट एंड सांभर। तो जैसे कि डोसा काफ़ी ज़्यादा फेमस है साउथ इंडिया में, तो डोसा भी एक इम्पॉर्टेंट डिश है kerala की, जिसे लोग मतलब सांभर के साथ खाना पसंद करते हैं। Then fourth number पे है करीमीन पोल्ली चाथू। तो करीमीन पोल्ली चाथू आप बोल सकते हैं कि एक फिश हो रहती है, तो फिश करी को ही kerala में करीमीन पोल्ली चाथू के नाम से जाना जाता है। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। का मतलब आप बोल सकते, आपको आइडिया आ गया होगा कि जो फिश है, तो जैसे कि पानी फिश को इम्पोर्टेंट है, वैसे ही फिश kerala स्टेट को इम्पोर्टेंट है, ऐसा आप बोल सकते हैं। Then fifth number पे पथीरी। तो पथीरी एक राइस फ्लोर के साथ, राइस के बैटर के साथ प्रिपेयर किया हुआ पैनकेक रहता है। तो जो आपको सेकंड पिक्चर दिखाई दे रही है तो ये पथीरी की ही है। तो पथीरी भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है kerala में। सिक्स नंबर पे है मलबार चिकन बिरयानी। तो मलबार जो डिस्ट्रिक्ट है, तो वहाँ की जो चिकन बिरयानी है, जो कि एक नॉनवेज डिश है, तो ये काफ़ी ज़्यादा फेमस है, तो इसके बारे में आप ध्यान में रखें। Then seventh number पे एवियल। तो एवियल एक आप बोल सकते हैं कि ट्रेडिशनल डिश है kerala की, जिसे 13 अलग अलग वेजिटेबल्स डाल के और कोकोनट की चटनी डाल के इसे प्रिपेयर किया जाता है। अगर आपको एवियल के बारे में देखना है तो आप मतलब यूट्यूब पे वगैरह जा सकते हैं। Then 8 number पे है चेमीन करी। तो चेमीन करी यानी जो प्रॉन्स रहते हैं छोटे छोटे, तो उनके द्वारा जो डिश प्रिपेयर की जाती है तो उसे चेमीन करी कहते हैं। Then 9th number पे कोजुक कट्टा। तो कोजुक कट्टा एक स्वीट डिश है, एक डेजर्ट डिश है, जिसे लोग जो भी उनके जो मेहमान आते हैं तो डेजर्ट में खाना पसंद करते हैं। और 10th number पे है उन्नी अप्पम। तो उन्नी अप्पम भी एक स्वीट डिश ही है, एक डेजर्ट आप बोल सकते हैं डेजर्ट का फॉर्म है। तो ये भी लोग काफ़ी ज़्यादा बड़े चाव के साथ खाते हैं, काफ़ी ज़्यादा फेमस है। तो अगर आप कभी kerala जाते हैं तो इनमें से कुछ जो डिशेस है वो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फर्स्ट पिक्चर है idiyappam with curry, second picture है पथीरी की, थर्ड पिक्चर है चेमिन करी की और फोर्थ पिक्चर है उन्नी अप्पम की। तो इसके बारे में आप ध्यान में रखें। आगे जाते हैं। Then अगर टूरिस्ट डेस्टिनेशन देखेंगे kerala की, कि अगर हम kerala में जाएंगे तो kerala में हमें मतलब क्या क्या हम ऐसी चीज़ें हैं जो देख सकते हैं। तो फर्स्ट पे है तिरुवनंतपुरम। तो तिरुवनंतपुरम जो कि कैपिटल है, जहाँ से पूरा एडमिनिस्ट्रेशन चलता है kerala का, तो वहाँ पे आप जा सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा एडवांस सिटी है और मतलब अगर आप जाएंगे तो आपको देखिएगा कि वहाँ पे जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स है, then उसका जो नाइट व्यू है, then जो क्लीन रोड्स है, तो आप वहाँ पे जाके अपना टाइम स्पेंड कर सकते हैं, देख सकते हैं कि कैपिटल कितनी बड़ी है। Then second number पे कोची। तो कोची अगर आप जाते हैं तो कोची को अरेबियन सी की क्वीन भी कहते हैं। तो कोची में भी जो अलग अलग जो बीचेस है तो वो भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है, तो लोगों में वही ज़्यादा फेमस है, तो लोग वहाँ पे जो बीचेस है तो वहाँ पे टाइम स्पेंड करने के लिए जाते हैं। तो कोची भी काफ़ी ज़्यादा आप बोल सकते हैं काफ़ी ज़्यादा फेमस एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन है kerala का। Then third number पे है मुन्नार। तो मुन्नार अगर आप जाते हैं तो वहाँ के वहाँ पे जो नेशनल पार्क है, then T के जो टी प्लांट्स के जो गार्डन्स है, तो वो भी लोगों में एक अट्रैक्शन का पॉइंट है, तो वहाँ पे भी आप जा सकते हैं। Then fourth number पे अलाप्पुझा। तो अलाप्पुझा अगर आप जाते हैं तो अलाप्पुझा जो बीचेस है, then back waters है, then museums है अलग अलग, तो पार्क्स है, तो उसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है, वहाँ पे भी जाके आप अपना टाइम स्पेंड कर सकते हैं। Then fifth number पे कोवालम। तो कोवालम उसका जो लाइट हाउस बीच है तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है। Then six number पे कोझिकोडे। तो कोझिकोडे अगर आप जाते हैं तो beaches, then museum, bio parks, तो उसके लिए कोझिकोडे काफ़ी ज़्यादा फेमस है। कोझिकोडे भी आप जा सकते हैं, कोझिकोडे में भी टाइम स्पेंड कर सकते हैं। Then seventh number पे कुमाराकोम। तो कुमाराकोम अगर आप जाते हैं तो वहाँ पे जो bird sanctuary, then waterfalls, then अलग अलग लेक्स है, तो वहाँ पे भी आप जा सकते हैं, वहाँ पे अपना टाइम स्पेंड कर सकते हैं, हॉलीडे स्पेंड कर सकते हैं। Then 8 number पे वर्कला। तो वर्कला पे अगर आप जाएंगे तो वहाँ पे ऐसे कुछ बीचेस है जिससे नेचुरल स्प्रिंग्स निकलते हैं। स्प्रिंग्स यानी जो आप बोल सकते हैं कि जो पानी की छोटी सी धारा होती है तो वो निकलती है, जो कि मेडिसिनल क्वालिटीज़ रखती है, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है लोगों में। लोग एज अ अट्रैक्शन उसे देखना, मतलब एज एन अट्रैक्शन उसे, अट्रैक्शन पॉइंट उसे देखना पसंद करते हैं। Then 9th number पे कोल्लम। तो कोल्लम अगर आप जाएंगे तो कोल्लम में बीचेस, then जो जटायु का जो अर्थ सेंटर है, जो जटायु का काफ़ी ज़्यादा बड़ा मतलब लेटा हुआ स्टेचू है, तो वो भी लोगों में अट्रैक्शन पॉइंट है। और 10th number पे है कन्नूर। तो कन्नूर आप अगर आप जाएंगे तो कन्नूर के जो बीचेस है, then अलग अलग फोर्ट्स है, गार्डन्स है, तो उसके लिए भी कन्नूर काफ़ी ज़्यादा फेमस है। फर्स्ट पिक्चर है तिरुवनंतपुरम की, then second picture है ये सेकंड पिक्चर कोवालम की जो लाइट हाउस बीच है, then third picture है कोझिकोडे की, और फोर्थ पिक्चर है ये ट्रेड सेंटर है तो कन्नूर का। तो इसके बारे में आप ध्यान में रखें। आगे जाते हैं। Then अगर फेमस पर्सनैलिटीज़ देखेंगे kerala में कौन कौन सी kerala मतलब kerala से जो निकल कर आई है ऐसी पर्सनैलिटीज़, तो फर्स्ट पे है के केलप्पन। तो के केलप्पन एक फ्रीडम फाइटर थे kerala के। तो ये जो के केलप्पन, ये जो पर्सनैलिटी है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं kerala की हिस्ट्री में, तो इनके बारे में आप ध्यान में रखें। एक रिस्पेक्टफुल पर्सनैलिटी के मतलब द्वारा आप जैसे देखे जाते हैं। Then second number पे है राजा रवि वर्मा। तो राजा रवि वर्मा जो कि एक आप बोल सकते हैं कि इंडियन पेंटर थे, आर्टिस्ट थे, तो वो भी kerala से आते थे। Then third number पे के एम जॉर्ज। तो के एम जॉर्ज काफ़ी बड़े इंडियन पॉलिटिशियन थे kerala के, तो ये भी काफ़ी बड़े मतलब बोल सकते हैं कि फेमस पर्सनैलिटीज़ थे, one of the famous personalities थे। Then fourth number पे वीपी मेनन। तो वीपी मेनन के बारे में अगर आप नहीं जानते तो सरदार वल्लभ भाई पटेल के राइट हैंड आप जिन्हें बोल सकते हैं, जिन्होंने जो अलग अलग प्रिंसली स्टेट्स थी तो उनको इंडिया में एनेक्स करने के लिए काफ़ी ज़्यादा आप बोल सकते हैं कि परिश्रम किए थे, तो वो वीपी मेनन थे। Then fifth number पे मोहनलाल। तो मोहनलाल एक इंडियन एक्टर है, काफ़ी ज़्यादा जाने माने एक्टर है।
Then 6 number पे PT Usha, जो कि जो ट्रैक एथलीट थे हमारे, मतलब है हमारे इंडिया की, काफ़ी ज़्यादा बड़ा नाम है। Then 7 number पे KS Chitra, तो KS Chitra एक इंडियन प्लेबैक सिंगर है, काफ़ी ज़्यादा काफ़ी बड़ा नाम है KS Chitra, काफ़ी फेमस है। Then 8 number पे VM Basheer, तो VM Basheer एक मलयालम लिटरेचर, आप बोल सकते हैं कि लिटरेचर राइटर है, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है kerala में। Then 9th number पे संजू सैमसन, जो कि एक इंडियन क्रिकेटर है, जो हाल ही में जो राजस्थान रॉयल्स ये जो IPL की क्रिकेट टीम है तो उसका आप बोल सकते हैं कि उसका नेतृत्व कर रहे हैं। और 10th number पे नयनतारा, तो नयनतारा एक इंडियन एक्ट्रेस है, काफ़ी ज़्यादा फेमस है। तो ये थे कुछ फेमस पर्सनैलिटीज़ फ्रॉम kerala. तो फर्स्ट पिक्चर है के केलप्पन की, सेकंड पिक्चर है VP Menon की, थर्ड पिक्चर है PT Usha की और फोर्थ पिक्चर है नयनतारा की। तो इनके बारे में आप ध्यान में रखें। आगे जाते हैं। तो अगर GI tags और मेजर क्रॉप्स देखेंगे kerala की, तो GI tags में काफ़ी ज़्यादा चीज़ों को GI tags मिल चुका है, जो कि ज़्यादातर हैंडीक्राफ्ट ही है और बाकी कुछ एग्रीकल्चर, आप बोल सकते हैं कि एग्रीकल्चर से जुड़े हुए प्रोडक्ट्स है। तो GI tags में है Aranmula Kannadi, then Payyanur sacred ring, then Navara rice, Palakkadam matta rice, Malabar pepper, then Alleppey coir, Maddalam of Palakkad, Alleppey green cardamom, then Pokkali rice and Vazhakulam pineapple. तो जैसे कि देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा कुछ हैंडीक्राफ्ट्स है और कुछ एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स है, तो जिन्हें GI tags मिल चुका है kerala में। Then major crops अगर हम देखेंगे तो रबर का प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा होता है kerala में। Then coconut, areca nut, then tapioca, coffee, cardamom, tea, cashew, ginger, turmeric. तो इनका जो प्रोडक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होता है kerala में, जिसकी वजह से जो kerala की इकोनॉमी है वो स्टेबल है और ग्रो कर रही है ग्रेजुअली। तो इसके बारे में आप ध्यान में रख सकते हैं। Then important national parks and wild life sanctuaries के बारे में बात करेंगे kerala की, तो 5 नेशनल पार्क्स है और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज 17 है। तो नेशनल पार्क्स में अगर हम देखेंगे तो Eravikulam national park, Silent Valley national park, Silent Valley national park पे काफ़ी बार क्वेश्चन बना है, तो इसके बारे में आप ध्यान में रखें। Then third number पे है Anamudi Shola national park, fourth number पे है मथी केतन नेशनल पार्क और फिफ्थ नंबर पे है पंबादम शोला नेशनल पार्क। तो इसके बारे में आप ध्यान में रखें, नेशनल पार्क्स पे काफ़ी बार क्वेश्चन बनते हैं। Then wild life sanctuaries में अगर देखेंगे तो Neyyar wild life sanctuaries, Peechi Vazhani wild life sanctuary, Wayanad wild life sanctuary, Idukki wild life sanctuary, Peppara wild life sanctuary, then Thattekad wild life sanctuaries, Shendurney wild life sanctuaries, Chinnar wild life sanctuaries, Chimmini wild life sanctuaries, Aralam wild life sanctuaries. तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और नेशनल पार्क्स काफ़ी बार इंपॉर्टेंट होते हैं, तो इनके बारे में आप ज़रूर ध्यान में रखिए और मेमोराइज करने की कोशिश करें। आगे जाएंगे।
अगर इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व्स और बायोस्फीयर रिजर्व देखेंगे kerala के, तो टाइगर रिजर्व्स में 2 टाइगर रिजर्व्स है और बायोस्फीयर रिजर्व्स में 2 बायोस्फीयर रिजर्व्स है। तो टाइगर रिजर्व्स में देखेंगे तो Parambikulam tiger reserve and Periyar wild life sanctuary tiger reserve, तो इनके बारे में आप ध्यान में रखें। और बायोस्फीयर रिजर्व्स में है Nilgiri biosphere reserve and Agastya Malai biosphere reserve, तो इसके बारे में आप ध्यान में रखें क्योंकि इनके ऊपर काफ़ी बार क्वेश्चन बनते हैं। Then अगर यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में देखेंगे तो जो वेस्टर्न घाट्स है kerala के, तो उनको एज इन मतलब एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इंक्लूड कर दिया गया है। तो इसकी जो लिस्ट है वो आपको मतलब गूगल पे आसानी से मिल जाएगी, तो इसके बारे में आप ध्यान में रखें। Then इसी के साथ हमारा जो एनालिसिस था kerala स्टेट के बारे में वो हमने कंप्लीट किया। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए। Then अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। किसी की हेल्प अगर हो सकती है तो उनके साथ चैनल को शेयर कीजिएगा। और अगर आपको बताना है कि नेक्स्ट स्टेट में कौन सी लूँ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। And that's it, thank you.